प्रण है, हमारी सरकार बनते ही पहली कैबिनेट में फैस्ता होगा हर बहेन के खाते में 2100 रुपया हर महिना डाले जाएंगे कितने रुप्या डाले जाएंगे जोर से बोलो कितने डाले जाएंगे बेहने तुम भी बोलो कितने डाले जाएंगे और कौनसी तारीक को डाले जाएंगे पताएगी नहीं हर महिने की ग्यारा तारीक को डाले जाएंगे हमारे पंच प्रण हैं पंच प्रण प्रण नमबर एक नौजवानों को नौकरी देना भांजे भांजी और चिंदा मत करना है अब तुम्हारे भाग के जगने वाले हैं हम पाच लाग रोजगार अलग देंगे और दो लाग सत्तासी हजार नौकरी अलग देंगे एक प्रण और सुनना मेरी बहनों मैं तुम्हारा भाई हूँ मद्प्रदेश पहला राज था जिसने लाडली बहना योजना बनाई और तै किया के हर मईने अपनी बहनाओं के खाते में पैसा डाला जाएगा मेरी गरी बहन जो हजार पास सो रुपए के लिए तरश जाती थी उसको पैसा दैने की शुरुआत हुई थी तो मद्प्रदेश से हुई थी ये हैमंत ने भी कहा था दो हजार रुपए चूला खर्च दूँगा बताओ मेरी बेनो पास साल लगातार दो हजार रुपए चूला खर्च किसी को मिला क्या जो हर से मौलो मिला क्या धेला नहीं दिया जब दस में चार साल दस में न हो गए तो मुले हजार रुपए ये ले लो हजार रुपए ये ले लो हजार रुपए ये ले लो तुक्ले डालने आ गया अरे पहले एक लाग बीस अजार जमा कर बेहनों के खाते में और नहीं तो गौम नहीं घुसने देगी ये बेहने तुमें क्या कहता तुमें? हर महीने दुआजार देगे अब हजार रुपयों देने की बात कर रहा सुनो मेरी बेहनों तुम भी सुनना और जाके कह देना हर घर में भारती जनता पारिटी का संकल पे प्रण है हमारी सरकार बनते ही पहली केविनेट में सैस्टा होगा हर बेहन के खाते में दो हजार एक सो रुपया हर महीना डाले जाएंगे कितने रुपया डाले जाएंगे? जोर से बोलो कितने डाले जाएंगे बेने तुम भी बोलो कितने डाले जाएंगे और कौन सी तारीक को डाले जाएंगे पताएगी नहीं हर महिने की ग्यारा तारीक को डाले जाएंगे कौन सी तारीक को पीछे तक बोलो कौन सी तारीक को अज़ा फारम कौन को ने भरे ज़र रहात उठाओ बेहनों जिने नहीं भरे वे भर्दना नभीन जी कोई बेहन को मत छोड़ना ये भारती जनता पालिटी का प्रण है दो हजार एक सुर रुपया हर मैना दिये जाएंगे बेहनों